कि आज आज बेसिकली मैं मोबाइल फोन की पेरिवी करने के लिए आया हूँ कि मोबाइल फोन कैसे किस तरीके से आपके लिए बेनिफीशल हो सकता है और किस तरीके से आपको बरबाद भी कर सकता है बहुत सारे मोबाइल फोन के ऐसे पहलू है जिनकी चर्चा किसी भी प्लेटफॉर्म को उपर नहीं हूँ चाहिए वो डिजिटल मीडिया हो चाहिए प्रिंट मीडिया हो चाहिए टीचर से तो जो भी है तो स्टार्ट करते हैं शिद्दत से कॉंसेप्ट को समझेंगे क्योंकि जब तक आपकी कॉंसेप्ट्चॉल क्लेरिटी नहीं होगी तो आप perfect action कभी ले ही नहीं पाएंगे right mobile phone जितने भी लोग को लगता है कि उन्ने अपनी जिन्दगी चेंज करनी है तो शायद ये session उनकी जिन्दगी को हमेशा के लिए चेंज कर सकता है और ऐसा मेरा strong belief है session आगे बढ़ेगा तो आपको चीजे समझ में आएगे सबसे पहले बात करते हैं mobile and youth और आप सिर्फ आप ही नहीं समझेंगे आप जिन्दगी में बहुत सारे लोगों को समझा पाएंगे कि actually मैं हो क्या रहा है तो एक बहुत basic scenario में लेता हूँ दीपक नाम का एक लड़का है इंस्टाग्राम के उपर एक फोटो डालता है जिस पर एक नहा नाम की लड़किया के कमेंट करती है नाइस फोटो दीपू दीपक को दीपू सुनने की देर थी और उसका चिराग जलुडता है उसको motivation मिलता है उसमें बस उसका सीना जलुडता है कि वाह हम इसी बात को तो सुनने की प्रतिक्षा कर रहे थे हम हमें ये नहीं सुनना कि तुम महान हो गए तुम actor हो गए तुम collector हो गए तुम director हो गए तुम doctor हो गए हमें तो दीपु ही सुनना था और जैसे ही वो ये सुनता है वो फटाक से सर्च करता है खुद के फोन पर best photographer in my district पहले उसने normally खुद के फोन से फोन डाली थी लेकिन अब दीपु motivate हो चुका है तो दीपु फोटाक से सर्च करता है कि best photographer in my district और ढूंड के लाता है best photographer को जो डेश लार फोटो लेता है हाँ आपने देखियोगे ना वो आइफिल टावर की चोटी पकड़के ताजमेल की टोपी पकड़के वैसी फोटो लेता है टोपी और चोटी का खेल तो आपने देखा होगा अब ऐसे भी हमारा देश फिलाल दो ही चीजों में बटा हुआ है एक टोपी है और एक चोटी है हिंदु चोटी में घूम रहा है मुसल्मान टोपी में घूम रहा है कॉनसेट किसी को समझना नहीं है लड़ना है बस तो एक टोपी पकड़के फोटो किचा रहा है चोटी पकड़के खिचा रहा है दीपु उसको देके इम्प्रेस होगया कि हाँ प्रोफेशनल फोटोग्राफर लगता है दीपू उससे contact करता है और कहता है कि भाई हमारी फोटो किछनी है वो फोटो के सोर पे लेता है और दीपू के एक फोटो खिछता है DSLR मतलब जिसमें सिर्फ focus दीपू के ऊपर है पीछे कुछ दिखनी रहा दीपू फिर फटाक से उसको Instagram पे डाके डालता है और अब की बार नेहा, प्रियंका, शिवानी, कनीका कहीं के message आते है comment आता है वा दीपू आग लगा दी अरे दीपू तुम तो च्छागे, my handsome hero और दीपू जिंदगी में कहीं और आग लगाए ना लगाए Instagram के उपर आग लगा दी दीपू ने तो जिंदगी बदल दी है, आग लगा दी, वक्त बदल दी है, जजबात बदल दी है, जिंदगी बदल दी, Instagram ही बदल दी है आप देख रहे हो, दीपू का motivation बढ़ रहा है, क्योंकि quality of comment बढ़ रहा है अब दीपू क्या सर्च करता है दीपू सोचता है, क्यार हर बार तो उसको डीट सर्वे दूँगा नहीं, दीपू सर्च करता है best DSLR camera Google पर जाके सर्च करता है, best DSLR camera और खरीद लेता है Instagram का bio update करता है Hashtag wildlife photographer, Hashtag natural photography, Hashtag DSLR is love, Hashtag photography is my passion और दीपू अब इसी काम में लग जाता है, वो सिर्फ इस चीज का weight कर रहा है कि कैसे, better से better comment है वहाँ दीपू, you are looking hot और इस चक्कर में दीपू का दिल धधक रहा है और बस वो इनी चीजों में, खयाली पुलाओं में जी रहा है समय के साथ साथ में जो लड़कियां comment कर रही थी, उनकी शादी हो जाती है क्योंकि लड़की की शादी DSLR से नहीं होती है, HD photograph से नहीं होती है लड़की की शादी होती है success से, लड़की की शादी होती है profession से, लड़की की शादी होती है नौकरी से, top class नौकरी से और दीपू वहीं बैठा है पात साल बाद दीपू जो अपनी जिंदगी में बहुत कुछ बनना चाहता था वो इंस्टाग्राम बायो अपडेट करता है डेड़ सो रुपे पर फोटो क्योंकि अब दीपू के पास केमरा है सब ने उसका काटा और निकल लिए जिंदगी में जो करना चाहता था उसका एक परसेंट भी नहीं कर पाया क्योंकि उसने शायद उस ट्रैप में फसकर अपनी जिंदगी के गोल्डन येर्स का सत्यनास कर दिया और ऐसे कई दीपू हमारे हिंदूस्तान में घूम रहे हैं जो एक दिन सोचल मीडिया पर आके डालते हैं फ्यूचराइएस तीन साल बात वो यूपीएस सी मीम्स के एड्मिन बने बैठे होते हैं एड्मिन मैंने बैठे हैं कॉंटेंट डून रहे हैं मीम्स बनाने के लिए और ये बात सिर्फ लड़कों की नहीं है लड़कियों की भी है उनकी किसी एक रेल की किसने तारीफ कर दी बढ़िया डान्स किया तो कच्छा बादाम पे शकिरा बनने की कोशिश में लगी हुई है बेली करना है बेली करना है गेली हुई पढदिए उसमें ने पढ़ जाओगे दोस्त लड़कियों के इतना फरक नहीं जितना लड़कों को पड़ता है, क्योंकि boys are the success object success लड़कों को इतना अफरक नहीं पड़ता है, बस इतना सा फरक पड़ता है कि उनका जो honeymoon है वो पैरिस से पटना शिफ्ट हो जाता है जो honeymoon पैरिस में होना था वो पटना में आ गया तो हमें यह समझना है कि हम जो दीपक से दीपू बन रहे हैं बेली डांस के चकर में गेली बन रहे हैं वो क्यों हो रहा है एक बच्चा जिसको डॉक्टर बनना था आईएटिन बनना था वो नीट जेए मोटिवेशन फेंपे चला रहा है कि मैं आपर फोटोस डालता हूं, मोटिवेशन डालता हूं, content डालता हूं reels डालता हूं जिससे बच्चे motivated रहते हैं, त्यारी रहते हैं आप फटाफट से मेरा whatsapp group join करो, मैं आपको motivate करो तो क्या खाक motivate करेगा कई लोग वो निपटे जा रहे हैं और को समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों हो रहा है मैं आज बहुत सारे मुद्दों पर बात करने वाला हूं मैं चाहता हूं कि आप जिंदगी में दीपू ना बने क्योंकि मैं फिर कह रहा हूं, लड़के success object हैं लड़कियों को फरक नहीं पड़ेगा हो सकता है कि अब उनका हनीमून जो है वो नियूवर्क में होना था और अब नई दिल्ली में हो रहा है लंदन में होना था लातूर में हो रहा है इतना सा फरक पड़ता है लेकिन लड़कों को बहुत जादा फरक पड़ता है because they are success subject अगर उनका सक्सिज नहीं है तो उनकी कोई उकात नहीं है तो कैसे एक UPSC क्रेक करने वाला बंदा UPSC मीम पेज चला रहा है एक डॉक्टर बनने वाला बंदा एक आईएटियन बनने वाला इंसान फैन पेज चला के खुश है यह सब क्यों हो रहा है मुबाइल फोन की गनित को समझना बहुत जरूरी है वरना आप निपड जाने है हनीमून को पैरिश से पटना शिप्ट करवा लिया कहा शेंपेन भी तैबलिठी चोका खाके काम चला रहे है तो यह जिन्दगी है मेरे दोस्त और जब तक आप इसको नहीं समझेंगे आप निपड जाएंगे सिर्फ कच्चा बादाम पर नास्ते रहोगे जिन्दगी में बादाम भी नहीं खापाओगे इतने पैसे नहीं होगे तुमारे पास में नास्ते रहोगे और निपड जाओगे और कोई समाल नहीं आयागा तुम्हें दोस्त कोई नहीं आयागा सब उकते सूरज को सब सक्सिस को सलाम ठोकते हैं इस पुरी संसार में लूपते हो कोई समझाता नहीं है मोबाइल फोन के बारे में अब ये कहा जा रहा है कि अब हर घर से पागल निकलेगा हर घर से पागल निकलेगा और ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये रीसर्च कह रही है मैं बताता हूँ क्यों कॉंसेप्ट को आप समझते जाएगा चीजों को रटने की कोशिश मत करिएगा बेसिक्स पर ध्यान दीजेगा हर घर से पागल निकलेगा आपको पागल पन के लिए सिर्फ डिवाइस काफी है ये मोबाइल खतरनाक नहीं है मोबाइल फॉन इस बेरी गुड डिवाइस लेकिन जब इसमें इंटरनेट जुटता है न तब इससे खतरनाक ड्रग दुनिया में पैदा नहीं ही दोस्त ये बच्चे हैं इसके सामने मोबाइल प्लस इंटरनेट चीप इंटरनेट और बोला ते तो सस्ता इंटरनेट बहुत महंगा सोधा है दोस्त बहुत महंगा तो इसा क्यों हो रहा है इस बात को हम लोग समझते हैं कि हर घर से पागल क्यों निकलेगा एक्चुली में क्या है कि कॉंसेप्ट है रियलिटी और एक्सपेक्टेशन मान लेते हैं कि एक बच्चे को एक यूथ को जो भी एक्जाम से उनका इस्प्रिंट हो सकता है उसका यह गोल था कि आज मैं दस घंटे पढ़ूँगा दस घंटे कि आज मुझे कम से कम टैनार्स पढ़ना है कुछ भी हो जाए भारत माता की कसम खाके कहता हूँ कि आज मुझे 10 घंटे पढ़ना है वह रिल्स में अपना समय गवा रहा है गवाते जा रहें गवाते जा रहें और एडनाइंड हुआ कि वह दो घंटे पढ़ पाया दो घंटे मेनत कर पाया दोस्टो इसके बीच कर गैप है न इसी को वर्तमान समय में फ्रस्टेशन कहा गया है इसी को वर्तमान समय में प्रोक्रास्टिनेशन कहा गया है यह फ्रस्टेशन यह जो फ्रस्टेशन आ रहा है यह स्ट्रेस में कनवर्ट होता है यह स्ट्रेस फीर में कनवर्ट होता है कि अब मेरा क्या होगा और यही fear, fear is the foundation, fear is the foundation of any psychiatric issue, आप दुनिया में जो भी psychiatric issue देखते हैं, fear उनका foundation है, और यह fear लेके आता है anxiety, कि मेरा future क्या होगा, और यह fear लेके आता है depression, क्यों आया depression, क्योंकि regret है, मैंने अपने समय खराब कर दिया, और मैं guarantee के साथ मैं कह सकता हूँ, आप यह वो समय है, जब पागल इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, psychiatric branch है, जो पागलों को treat करती है, डबलोच का मानना है कि psychiatrist की ज़रत आने वाले समय में 10 गुना बढ़ जाएगी, 10 गुना, जितने psychiatrist आज है न, उससे 10 गुना, और तब भी सारे treatment नहीं हो पाएंगे, इतने ज़्यादा patient होंगे कि तब भी doctor कम पढ़ेंगे, ये जो frustration आया है, और उसके बाद भी, ये सब होने के बाद भी, हम चलाए जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं, क्योंकि दिक्कत क्या है, एक वर्ड है, मौत, और मौत, चार टाइप की हो सकती है, मौत, एक natural मौत, प्राकरतिक रूप से मर गया, एक accidental, एक डिजीज, बिमारी हो गई मर गया, मौत आ गई, और एक मौत आती है, मोबाइल फोन को साइड में रखकर पढ़ने से, यह सबसे बड़ी मौत है, कोई रखना है नहीं चाहता, मौत आ जाती है, मौत रे, नहीं, नहीं, अभी तो वो पिंकी को मेसिस किया था, दोस्त पता है क्या है, मौबाइल फोन, दारू, सिगरिट, चरस, गांजा, अफीम, स्मेक, सबसे खतरनाक है, पता है क्यों, यह सब करके हो सकता है कि आप पचास की उमर में, साट की उमर में मर जाओ, आपने जिन्दगी में बहुत महनत करिये, लेकिन आप साथ में, चरस, गांजा, अफीम, में लगे रहे, और साट की उमर में मर गए, लेकिन मोबाइल फोन पता है क्या कर रहा है, यह आपके जाने को बरबाद कर रहा है, कि आप 15-25 साल रगड़ते रहे रगड़ते रहे और मैं हमेशा कहता हूँ मोबाइल फोन के उपर उंगलिया फिसलने से नहीं पूरे दिन पैन चलाकर उंगलिया पिचकने से रहन काता है लेकिन आप रगड़ते रहे और आपने अपने जिन्दिकी के golden years बरबाद कर लिये दोस्त golden years नशे से आप बुढ़ापे तक नहीं पहुँच पाते पहले ही मर गए no doubt नशा खराब है क्योंकि उससे आप जिन्दिकी नहीं जी पाते लेकिन mobile phone से आपने जिन्दिकी के golden years खराब करती है golden years smack चरस अच्छी है mobile is dangerous care सिर्फ खराब नहीं है कई फाइदे भी है one by one discuss करेंगे हमारे किरदार दीपु की तरफ चलते हैं जो दीपक था लेकिन उन्हें दीपु बना दिया गया और मैं आपको कह रहा हूं कि दीपु एक passionate photographer बन गया एक wildlife photographer बन गया दीपु ने ऐसा क्यों किया आखिर ऐसा क्यों किया पता है दोस्त दो टाइब के लोग ऐसे हैं जो फोन चलाते हैं दो टाइब के लोग concept समझिएगा एक वो जो frustrated है दूसरे वो जो motivated है क्या बात कर रहे हैं उसर दो ही टाइब के तो लोग होते हैं दुनिया में अभी समझना पड़ेगा आपको frustrated कौन जो शंगर से हार मान चुका है जिसका मन नहीं करता अरे कौन पड़ेगा अरे कौन जाएगा अरे कौन किताब खोलेगा अरे कौन चलो धड़ी पर चलो सुट्टा मार के आते हैं यह frustrated है संगर से डर लगता है low energy वाला आदमी कम motivated frustrated है वो phone चलाता है यह category है motivated भी phone चलाते है जिनके पास में comment में आ रहा है दीपू you are hot दीपक दीपू बन गया है दीपू you are hot वो भी चलाते हैं दोनों का concept समझता frustrated है यह basically वो लोग हैं जो शायद हार मान चुके हैं इनको लगता है कि हमारी जिंदगी में कितना संगर्ष है कितना struggle है कितना frustration है और साला कोई पूछने वाला नहीं है सुबर से शाम तक लगे हुए हैं दिन से रात कभी लाइब्रेरी में कभी घर पर कभी कोचिंग कभी कहां कभी कहां साला कोई पूछता नहीं है लगे हुए अब यह थग जोड़ यार अब संगर्ष नहीं होगा पता है दोस्त संगर्ष वह न संगर्ष वो जन जानवर और जगदीश तीनों को करना पड़ता है आप जब इस धर्थी पर पैदा हो इतना दोस्त उसी दिन ही डिसाइड हो गया था कि अब आप संगर्ष को जीने वाले हैं जीवन नहीं दोस्त जीवन ही संगर्ष है और वो संगर्ष जो आपकी जिंदगी में लिखा हुआ है ना वो आपको करना पड़ेगा कि आप जंगल के राजा है आप यकर नाइन्टी-पर्सेंट सिकार में फेल हो जाते हैं आपके नाहुं-टूटते हैं आपको भी झाव होते हैं आपके सिंग लगते हैं लेगिन आप फिर से उठके भागते हैं, क्योंकि आपको जंगल का नियम पता है, आपको राजा बनने का नियम पता है, एकर राजा बनना है, तो भागना तो पड़ेगा, यह जंगल का नियम है, यहाँ पर चाए हीरन हो, चाए शेर हो, सुबह उठकर दोड़ना पड़ता है, तो बगवान चोड़ो आप खुद भगवान भी होना और धर्ती पे हो संगर्स करना पड़ेगा दोस्त राम विश्नु के अवतार थे एक सेकंड में सब खतम कर सकते थे नहीं कर पाए यह धर्ती का नियम है जो यहाँ पैदा होता है धर्ती पे ग्रेविटी लगे ना लगे संगर्स का ठपा सब को लगता ही लगता है दोस्त और आप भगवान से प्रे ये करते हो कि भगवान संगर्स से बचा ले भगवान जिंदगी में समझ्या ना आए प्रोब्लम ना है ग्यार रुपे का प्रसाथ चड़ा देंगे अरे भगवान तुमारे साथ भी रहेंगे ना तब भी संगर्स से नहीं बचा पाएंगे अर्जुन के साथ में स्री कृष्ण रहते थे अर्जुन का योदी खुद को लड़ना पड़ा बगवान साथ भी हो अरे भगवान साथ हो ना स्दो म्यान अब तुम खुद भगवान हो तुम अर्जू राम हूं य नियम है यह धर्ती का नियम है यहनू पैदा होगे लड़ना पड़ेगा तो तुम अगे यह फ्रस्ट्रेट होगे फोन चला रहे हो अरे यार हटाओ यार रील्स देखने दो यार है अब केट्रिना विक्की कोशल की शादी हो इनके अच्छी रील्स हारी देखने दो यार कि नहीं पड़ जाओ के दोस्त और कोई पूछेगा नहीं तुम्हें साला जंगल के राजा को जंगल के राजा को शेर को चाबुक नहीं बारता उट खड़ाओ वह जारी तेरी हिरन पकट sih गड़े उसको कोई भगवान नहीं है, जो मुस्कुराते वे संगर्ज करता है वो ही भगवान होता है, राजकुमार सिद्धार्त, इंसान पैदा हुआ था, जंगल में क्या संगर्ज किया, आपने सुना रामधारी सिंग दिनकर की कुछ बातें, वसुदा का नेता कौन हुआ, इस धर्दी का ने किसने जीता, नव धर्म प्रनेता कौन हुआ, नव धर्म प्रनेता कौन हुआ, नया धर्म किसने बना दिया, जिसने विगनों में रहकर काम किया, ना कभी आराम किया, तो अगर आप मुस्कुराते हुए जंग लड़ते हो ना दोस्त, तो आप भगवान बन जाते हो, पस य यहीं अंतर होता है कि इंसान में और भगवान में जो लोगों को बहुत लेट समझाता है वसुदा का नेता कौन हुआ धर्ती किसने जीती सिकंदर महान कि अकबर मैं महान नहीं बोल रहा हूं उनको उन्होंने जीता है संवराथ असोग चंदरगुप्त मोर्ये वसुदा का नेता कौन हुआ बुखंड विजेता कौन हुआ नवधर्म प्रनेता कौन हुआ जिसने ना कभी आराम किया विगनों में रहकर काम किया तो विग्न, आपकी जिंदकी में रहेंगे मेरे दोस्त, रहेंगे, आप उन से मुह नहीं मोड सकते हैं, और जो मुह आपने लटका लिया ना, आप निपड़ जाओगे, आप निपड़ जाओगे, रीज देखने में लगे हैं, मेरे एक फ्रेंड है, डॉक्टर पर्वीन, अब बीबीएस 2011 ऐसे किया हमने, वह भी इस हो गया है, इस में उसका 141 रेंग था, उसने मुझे बताया कि भाई मैं कभी रीज नहीं देखता है, मैंने क्यों, क्यों, देखा करो यार, कच्छा बदाम का दानस आता है, देखा करो, आने वाले समय कच्छे काजू का आएगा फिर पिस्ता खरोट का रेगा, किसमिश का रेगा, देखा करो ना, क्यों नहीं देखते हो, बले यार, यह बच्चे हैं, रील से क्या होता है कि कानसेंट्रेशन, टाइम स्पेन, गिर जाता है, 10 सेकंड, 12 सेकंड, 15 सेकंड, और आप, अखर तफ एक्जाम करेक करना चाहते ह आपको क्योशन इतना लंबा मिलता है कि आपका कॉंसेंट्रेशन टाइम स्पेन बहुत ज्यादा देर का होना चाहिए मैं रिजस नहीं देखता है खेर फ्रॉस्टेटेट इंसान जिसकी एनर्जी कम है और एनर्जी बढ़ने की कोई उम्मीद नहीं है उसको लगता है कि अब कुछ नहीं हो सकता वो फोन चलाता है दूसरा मॉटिवेटेट इंसान नाम दीपक है लेकिन कमें दीपू आ रहा है यह मॉटिवेटेट इंसान हमारी जिन्दगी को कंट्रोल करने वाला एक केमिकल है उस केमिकल का नाम है डोपामाइन मॉटिवेशन मॉवेंट फोकस कंसेंट्रेशन एनर्जी सब कुछ इसी से आता है डोपामाइन एक्चुली जब दीपक को इंस्टाग्राम की फोटो डालने पर ये कमेंट मिला होट लग रहे हो दीपू तो दीपू में डोपामीन रिलीज हुआ और वो डोपामाइन उसे बार बार इंस्पाइर कर रहा है कि वो सर्च करता है बेस्ट फोटोग्राफर इन माई डिस्टिक डीड़ सुर्पेदे के फोटो की चवाता है फिर एक दिन सोचता है कि यार इतने सारे पैसे इसको दे दिया खुदी केमरा लिया आता हूं और वो कुद का पैसे बनाता है फोटोग्राफी इस माई पैसें वोटोग्राफी है इसतेक नेच्रोंचर्ल फोटोग्राफर इस मोटिवेशन कहां से आया दोपामीन ने उसके जिंदिगी का मक्सद चुप गया वो कुछ और हो गया यह मोटिवेशन आया दोपामीन से दोपामाईन अब मैं डोपामाइन की कहानी आपको अलग से बताऊंगा कि डोपामाइन किस केस में रिलीज हो सकता है, क्या हो सकता है, वो एक अलग बात है that I will discuss, लेकिन फिलाल यह समझते हैं that how you get trapped in mobile phone, how mobile trap you मैं conceptual बात करना चाहता, मैं तुम्हें motivate नहीं करना चाहता कि ओ सुनो, ओ टाबरो सुनो, यह सर मोबाइल छोड़ दो, तुम हसोगे मेरे उपर concept सीख जाओगे, जिंदगी बन जाएगी और कई साथवालों की बन जाएगी how mobile trap you, इसके कई concept है एक है FOMO concept concept, FOMO, एक है doom scrolling, एक है last minute check, लास्ट internet check, और एक है सबसे powerful, that is AI artificial intelligence यह चार वो तरीके हैं, जो किसी भी इंसान को mobile के जाल में फसागे रखते हैं FOMO, what is FOMO? this is fear of missing out आगे मैं कुछ ऐसी कहानिया बताऊंगा जो mobile phone की success है अब शौक हो जाओगे जानकर fear of missing out क्यों आप बार बार social media पे जाते हैं लोगों को देखते हैं और शोस्ते हैं यार इसकी वाखी है यह अच्छी पार्टी करने गया है यह बढ़िया जगे घूमने गया है ड्रेस कितनी शांदार है कितनी अच्छी hotel में खाना का रहा है और esseटरो के देखो है, बरतान पतरर पेलितने शांदार है आप यह सोचते हों कि यार मैं पीछे रहे गए इन से, कहाँ पाटी करने जा रहे है, कितना अच्छा इनका गुरूप है, कितने सारे लोग इनके साथ में, fear of missing out, कि आप पीछे रहे जाएंगे, आप पीछे रहे जाएंगे, FOMO, this is knowledge of FOMO, और यह सबसे major region है, एक बात बदाऊं दोस्त, एक बात याद रखना जिन्दगी में, FOMO काम करता होगा, लेकिन आपको यह समझ में आ गया है न, किस दुनिया में चाने के लिए है न, चिपना पड़ता है, मत देखो ने, तुम्हारी आँखो की exercise हो रहे हैं उनको देखने से, चश्मे का नमबर कम हो गया है, नेत्र दरस्टी बढ़ गई है, आँखों से अब, 100 किलोमेटर दूर तक देख पाते हो, ऐसा कुस्च नहीं हो रहा है, तुम जलील हो रहे हो, तुम जिल्ट हो रहे हो, तुम फ्रस्टेट हो रहे हो, और कुछ नहीं हो रहा है और तुम खतम हो रहे हो पर फिर भी तुम देख रहे हो FOMO Doom Scrolling Doom Scrolling के concept इसमें इंसान phone scroll करता है scroll करता है scroll करता है और negative news पर आकर रुख जाता है ये मुझे सबसे खतरनाग लगता है Doom Scrolling negative news देखना अच्छा है इससे आपको पता लगता है कि हमारे साथ में क्या गलत हो सकता है लेकिन हर वक्त negative news देखना आपको psychologically negative बना देता है और इसलिए मेरे पास बहुत सारे बच्चे आते हैं हर वक्त अज़सा लगता है कि हमारे साथ कुछ गलत हो जाएगा वाला है ये दूम स्ट्रोलिंग का परिञाम है आप फोन चलाते हो रुख जाते हो जहां रेप हुआ जहां मडर हुआ जहां loot part हुई जहां किससाद धूका हो गया वहां रुख जाते हो डिवोर्स हो गया, वहां रुख जाते हो, अब परन हो गया, रुख जाते हो, किसी को मार दिया, गला कर दिया, रुख जाते हो, अब आपको यह लगता है, क्योंकि मुबाइल फोन की प्रोग्रामिंग ने, उस इंटरनेट की प्रोग्रामिंग ने, आपके दिमाग को negatively सोचन यह आपको बरबाद कर सकता है, यह आपको psychologicallyly पर्माने negative कर सकता है, फोमो ठीक है, बट डूम स्क्रॉलिंग, आपके psychology को ही negativity में ले जा सकता है, हमेशा के लिए, और इसलिए आज कर आप देखेंगे, OCD के बहुत सारे patient दिख रहे हैं, obsessive compulsive disorder, OCD, यह हर वक्त negative सोचते हैं, क कुछ गलत हो जाएगा, कुछ बुरा हो जाएगा, कुछ गलत हो जाएगा, कुछ बुरा हो जाएगा, कुछ गलत हो जाएगा, कुछ बुरा हो जाएगा, कुछ गलत हो जाएगा, एक होता है, हाँ, बिलकुल, आपने भी देखा ना, श्रद्दा का case हो गया, हाफता वो श् हम psychologically negative चीजों के लिए ज्यादा oriented हैं but हर वक्त negative सुचना that is very dangerous आप psychologically एक negative इंसान बन जाएंगे और ऐसे केस में कोई इंसान आपसे बात करने में इंट्रेस्टेट तक नहीं होगा उसको पता होगा कि यह लिए तक गटिया नेगेटिव बात करेगा इंसान बन जाएंगेगा फ्रस्टेट कर देगा देगा इंसे दूर रहूं और लॉस्ट युप्लीट्ली लॉस्ट के एक लास्ट मिनट चेक सोने से पहले देख लेता हूं किसी का मैसेज तो नहीं आए अरे सन्नाटे तेरे पास किसी का मैसेज नहीं आए गा जिंता मत कर वो एंजल प्रिया का मैसेज आया होगा तेरे पास में महीने बर बाद ध्यान चलेगा साल बर बाद ध्यान चलेगा वो पासवाले सरदार जी थे जब तक तेरी जिंदगी निपट चुकी होगी तो उनके चक्कर में पागल हुए जा रहा है ना खून के खत लिख लिख रहा है लहू से खत लिखे जा रहा है ने तू वो सरदार जी थे पासवाले रात को सोने से पहले फोन चेक करना और कब दिन हो गया पता ही नहीं है दोस्त तू रात को सोने से पहले फोन चेक कर रहा है कब दिन हो गया पता ही नहीं है निकल गई रात किसी तुम्हारे कोई साथी होगा उसने कोई फेक आइडी बना रखी होगी शेक्सी दिव्या और तुम निपट कहे उस चक्कर में हैं last minute check last minute check रात में एक बार देख लेता हूँ एक बार देख लेता हूँ और रात गुजर गई खतरनाक है दोस्त बहुत खतरनाक है इस दुनिया में जिसको उड़ना है न उड़ना है जिसको उड़ना है सिर्फ उड़ना है उसका फोन जो है न वो फ्लाइट मोड में होना चीए दोस्त जिसको उड़ना है जिसके मंजिल है कि हमें सिर्फ उड़ना है उसका फोन flight mode में होना चाहिए आप 24 गंटे में कितनी देर phone को flight mode पर रखते हैं इससे आपके जिंदकी की destination define होगी, आरे notification बन नहीं flight mode, साला किसी का call भी नहीं आना चाहिए, नहीं आना चाहिए और तुम बैठे हो, ये देखने के लिए कि पासवाले पाजी का मेसेज आये की नहीं आया वो पाइल बनके बैठी थी वो पाजी थे वो पाइल नहीं वो पाजी है और तू फिर भी रात बर बात करने को राजी है अरे घदे अरे तु निपट जाएगा यार वो पाइल नहीं, वो पाजी है और तु फिर भी बात करने को राजी है नहीं देखना है, नहीं देखना है ये एक सबसे बड़ा केल देखो मैं बताऊंगा, मैं सिर्फ ये नहीं कराऊंगा कि मोबाइल फोन फैंक दो, बिल्कुल नहीं कराऊंगा, मैं आज बताऊंगा आपको कि मोबाइल फोन यूज कैसे करना है I'll let you know I have suggestions मैं content search research करके आता हूं हवाई बात करने आप से कभी नहीं आता हूं Artificial intelligence this is the reason behind addiction आज के सारे के सारे social media apps इस तरीके से बनाए गए हैं कि उनको आप बार बार आके check करो बार बार आके check करो मान लेते हैं कि आपको मैं पसंद आ गया आप मुझे देखना चाहते हो पसंद आ गया मतले मेरा content पसंद आ गया अरिस्ता बेजने की बात नहीं कर रहा हूं मेरा content पसंद आ गया तो जैसे आप मेरा content देखते हो आप रुख जाते हो तो अब internet समझ गया, वो app समझ गया Facebook हो सकता, Instagram हो सकता, YouTube वो समझ गया किसको ये पसंद है तो बार बार आपको मुझे मुझे दिखाएगा जहां पर भी मेरा content होगा आपको दिखाएगा वो आपको दिखाएगा तो बच्चा इस चकर में क्या करता है कि जिस teacher का वो fan हो गया है उस teacher का वो IS कैसे बने IS कैसे बने से लेकर लड़की कैसे बटाएगा सारे वीडियो देख लेगा उन teacher ने नहीं बनाये ये वो आसपास वाले काट के real will डाल देते हैं उनकी और वो यह सोच रहा है कि सरी बेज रहे है हमको बस हो देखे जा रहा है ये Artificial Intelligence का कमाल है जो तुम्हारी complaint पर ही बारी बढ़ रहा है वो तुम्हारी Intelligence पर ही बारी बढ़ रहा है इस इस आसक of Artificial Intelligence और थुम सोच रहे हो कि सर से आयेस बनने तो कि तो हमारी उकात नहीं है सर में आयेस तो नहीं बना पाई लेकिन सर इतना सा काम तो कर देंगे हमारे लिए पांच सुत्र जाने पांच सुत्र जाने बंगाली बाबा बन गए सर बंगाली बाबा काला जादू है मन चाहा प्रेम शोतन से चुटका रहा, आज ही पाएं, अभी पाएं, मनों कामना पून करें किसी बच्चे ने डाल दिया, कुछ भी तुम ने डाल दिया उसमें, अब तुम देखे जा रहे हो इसको पता लग गया कि इसे पसंद करता है, इस मास्टर को पसंद करता है, तो उसी को इसी को दिखाए जा रहा है समझे, फोमो, डूम स्क्रॉलिंग, लास्ट मिनट चेक, एई, यह वो कई खेल है, इसमें खेला है, और आज कल देख नया ट्रेंड आ गया, पता है, आज की दुनिया में, आज की दुनिया में, सक्सिस्फुल होना सबसे आसान है, आज यूट्यूब पर या बाकी प्लेटफॉर्म पर इतना कॉंटेंट आ चुका है, कि आप घर से कुछ भी बन सकते हो, कुछ भी, लेकिन आप क्या बनते हो, उल्लू, आप कुछ भी बन सकते थे, आपने क्या चुना, उल्लू बनना, मतलब मैं मानलो कोई लेक्चर डालता हूं, कोई content डालता हूं, बच्चा आता है, क्या बोलता है, सर पीडिएफ दे दोना, सरित्ता लंबा लेक्चर कौन देखेगा, वो quality content है, एक बार खोपडी में जम जाएगा, सब पीडिएफ पीडिएफ कर रहे हैं, पीडिएफ पीडिएफ सब करे, पीडिएफ पढ़ेना कोई, जो हाथ से notes बनाए, selection उसी का होई, अब यो तुमें हो गए, कैसे हुए, हम लिखते थे भाई, मैं फिर कह रहा हूँ, मोबाइल फोन पर उंगलिया फिसलने से नहीं, पूरे दिन पैंच चला कर उंगलिया पिचकने से रहेंक आता है दोस्त, और ये बात तुम्हें समझ लेनी है, वरना तुम फ्रस्टेट रहोगे, और कभी क कुछ कर नहीं पाओ, कि ये मेरी गैरंटीय मैं तुम्हें दे सकता हूँ, आज दे सकता हूँ, स्टाम पेपर पर लिखकर, अब चलाय जा रहे हैं, चलाय जा रहे हैं, कई लोग तो, मेरे साब से तो मोबाइल फोन चलाने का लाइसेंस होना चाहिए, कोई लोग अंदा सचा करेंगे अपन गेमिंग और सटा, आप में जियाद दिला ना, ये भी एक बहुत जवर्दस चीज है, मैं इसके बारे में रूबरू हुआ हाली में, खेर, आप कुछ पॉजिटिव बात करते हैं, ये सारी अनारकली की बात थी, अब हमें कुली की बात करेंगे, अनारक कुली, एक फोटो दिखाते हैं आपको, एक और फोटो दिखाते हैं आपको, एक और फोटो दिखाते हैं आपको, अब महीं सिखाने वाला हूं इस बंदे ने कैसे क्लियर किया, क्या पता है, कैबिनेट मिंस्टरस ने भी इसके लिए ट्वीट किया है, इस बंदे ने KPS सी क्रेक किया है, केरला पब्लिक सर्विस कमिशन, और एक कुली था बंदा, अब इस बंदे ने मोबाइल फोन का यूज कैसे किया, यह कहानी है, के शरिनाथ की, जो एक रेल्वे स्टेशन है, एन र कुलम, इस रेल्वे स्टेशन के उपर एक कुली थे, है नहीं थे, इनको पता लगा, तो 2016 में, कि इंडियन गौर्रमेंट, मोधी गौर्रमेंट, डिजिटल इंडिया स्कीम के तहट, भारत के हर एक रेल्वे स्टेशन पर, फ्री वाइफाई का प्लैन किया है, कि हर एक रेल्वे स्टेशन पर, फ्री वाइफाई लगने वाला है, यह बंदा, एन र कुलम रेल्वे स्टेशन छोड़ देता है, और यह चला जाता है, मुं Mumbai Central Railway Station यह वहाँ चला जाता है क्योंकि NR Kulam Railway Station पर Wi-Fi नहीं है बट Mumbai Central Railway Station पर है यह Mobile Phone खरीता है, SIM खरीता है, Jio की Earphone खरीता है और कुली का काम चालू कर देता है क्या PSC क्रेक कर लेता है और मैं सुन रहा हूँ कि 2022 में इस बंदे ने UPSC क्रेक कर लिया है ऐसी News है कैसे क्रेक कर लेता है यह बंदा Mobile देखता ही नहीं है Mobile देखता ही नहीं है सुनता है यह Mobile देखता नहीं है यह सुनता है कान में Earphone लगाता है अपना काम करता है और lecture सुनता रहता है content सुनता रहता है पता है क्यों कि इसकी बेटी है और यह चाहता है कि मैं अपनी बेटी को बहुत अच्छा जिंदगी देना चाहता हूं इसकी बेटी को इसने पैदा किया है इसका इसान है उसके उपर लेकिन फिर भी उसे motivated है कि अपनी बेटी के लिए कुछ करना चाहता हूं बेटी ने इसके लिए कुछ नहीं किया लेकिन यह करना चाहता है इसका motivation है तुम्हारे लिए तो तुम्हारे बाब आपने बहुत कुछ किया रहे कितने बलिदान है उनके SIM mobile phone earphone SIM mobile phone earphone SIM mobile phone earphone अब मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे आप खुद के mobile phone का यूज कर सकते हैं इस बंदे ने KPSC crack की है Kerala Public Service Commission और मैं सुन रहा हूं इसने UPSC crack कर ली ना इसके पास में AC था ना इसके पास library थी ना इसके पास bed था ना इसके पास books थी ना पेरेंट्स का support था कुछ था तो हर तरफ शोर कुछ था तो 20 रुपे जेब में कुछ था तो उसे पसे ना इसके सक्सेस्फुल Mobile phone के साथ में सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या है कि mobile phone को आप जमें सिखाने वाला हूं आपको effective use कैसे करते हैं इसका और literally आप ये काम करते हैं तो आप ये समझ जाएंगे कि हाँ this is the thing जो हम जिन्दगी में lag कर रहे थे क्या है Mobile phone को सब दो लेकिन Mobile phone को अपनी आँखे मत दो Never give your eyes क्योंकि मेरे दोस्त आँखे ही focus है तुमने इसे देखा है एक शेर है ये शेर उस वक्त है जब अपनी जिन्दगी का सबसे महतवपून काम करना चाहता है इसकी आँखे देख रहे हो ये शेर की आँखे उस वक्त है जब अपनी जिन्दगी का सबसे महतवपून काम करना चाहता ँरेंदार वहह शिकार मोला है यह राशा है। लेकिन फिर भी इसका फोकस देख रहे हो। मि इसका फोकस देख रहे हो। दोस्तLE जहां आंखें हैं ना लुए फोकस है। जहां फोकस है ef swoje energy है और जहां energy है ना चाही वहीं से reasonable आएगा। अपना दिक्कत क्या है, दिक्कत क्या है, मैं समझा रहा हूँ, छमझो, अपनी जिंदगी में, मोबाइल फोन को सब देना मेरे दोस्त, लेकिन आखे मत देना, क्योंकि क्या होगा, तुम आइस देते हो, तो नीचे शो करेगा, रिकमंडेट वीडियो, अरे ललू, बेटा लल देख, यह देख लिया, अब यह भी देख, never give your eyes दोस्त, eyes, focus, focus, energy, energy, action, action, result, आखे मत देना दोस्त, इस बंदे का case मैंने देखा है, एन आर कुलम वाले का, इसने सब दिया, ध्यान दिया, focus दिया, कान दिये, पसिना दिया, चाग दिया, सब दिया, आखे नहीं दी दोस्त, और वहीं जंग जीत ले गया है बंदा, फ्री में, फ्री की सिम, फ्री का इंटरनेट, कीमती एक चीज थी, वो था dedication, कीमती एक चीज थी, वो था पसीना, और इसको बेस कीमती चीज मिली, जब यह कुली होते वे सलेक्ट हो गया दोस्त, आखे मत देना दोस्त, जिसने मोब पैल फोन को उल्टा रख दिया ना, जो सुनना है, उल्टा कर दिया, सुन रहे हो, उल्टा कर दिया, उल्टा रख दिया, उसके जिन्दिकी के सीधे दिन शुरू हो गए, उसी दिन से, शुरू, उल्टा रख दो, कभी चील को देखे हो, चील को, मिरे पास चील की फोटो नहीं है, बाज, जानवरों का राजा शेर, पक्षियों का राजा बाज, पेनी निगाहें, दोस्त, ये सारा खेल निगाहों का है, सारा खेल निगाहों का है, प्रेम भी यहीं से होता है, तो सक्सिस भी इनी से मिलती हैं, दोस्त, याद भी तुम्हारी आँखे ही होती है तुम्हें पता है अगर आप किसी इंसान की आँखे छुपा तो आप उसको पहचान नहीं सकते ये मुबाइल फोन को सब दो आँखे मत दो तुम आगे निकल जाओगे गिव यूर इयर्स तो सबसे बड़ी बात क्या है कि आप क्या कर सकते हो आप सिर्फ music सुन सकते हो without lyrics without lyrics एक अल्टरा बीट्स के नाम से channel है मैं channel को promote करता हूँ हलाएं कि जिन्दकी में मेरे channel को कोई promote नहीं करता है इस बात का मुझे तनिक भी आप अफसोस नहीं है खुशी है कि हमें सब दबाते हैं इग्नोर करते हैं लेकिन हमारा focus क्या होना चीए आखे mobile phone पर नहीं जाने चीए दोस्त आप music सुन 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 कोई सा भी आज कल तो वो भी आगे है deep focus music deep focus music deep focus music चलाओ उल्टा रख दो सुनते रहो mobile phone से बहुत ज्यादा connected हो गए इतने ज्यादा connected कि हम कई बाइक पर चल रहे हैं मान लो और एक दम से फोन डूणने लगते हैं फोन हाँ है we are connected we are connected तो मैं आपको यह नहीं कह रहाँ कि mobile phone पहेंग दो ओ बच्चों सुनो फैंक दो बर बाद कर देगा एक चीज़े smart हो सकती है तुम यह phone मैं यह नहीं कह रहा हूं दोस्त मैं यह नहीं कह रहा हूं, मैं यह कह रहा हूं कि connected रहो, क्योंकि तुम उसे disconnect नहीं हो सकते हैं, because of this molecule, dopamine, तरीका बदलो, तरीका, connected रहो, उल्टा रख दो, सुनो, मैं हर वक्त सुनता था, मैं आज भी सुनता हूं, मैं सबसे ज़्यादा जिंदगी में गाने सुनता हूं, और आप जब पढ़ रहे हो, music, without lyrics, एक और चीज, मुवाईल फोन में आप stopwatch उसे करो, stopwatch, stopwatch, कि आप जैसे ही पढ़ने बैठो, stopwatch चला लो, किती दिर पढ़े हो आप, फूरे दिन का calculate होगा, और रात को सोते वक्त आप देख रहे हो ना, कि दोस्त, आज तो बारा गंटे पढ़ा है, तो तुम्हारा लास्ट मिनेट चेक करने का बन नहीं करेगा, वो पाहिल के चक्कर में तुम पाजी के मेसिज नहीं देखोगे, तुम मोटिवेशन मिलेगा, कि आज बारा गंटे पढ़ा है, सोजा, सोजा, कल सोला पढ़ना है, साला खुद का रिकॉर्ड तोड़ना है, स्टॉफ वाच, इसको बोलते हैं, इंस्पिरेशन, दुनिया में इंस्पिरेशन का सबसे बड़ा सोर्स है, स्टॉफ वाच, इंस्पिरेशन, तुम बोलते हो ना, कि फाल्तु का मोटिवेशन मत दो, इंस्पिरेशन दो, उसमें अलाम सेट करो, और सबसे इंपोर्टेंट मेरे दोस्त, अब सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात, जिससे तुम्हारी तयारी का तरीका हमेशा के लिए बदल जाएगा, सबसे बड़ी बात, एक अनौन नंबर, या अपनी माता जी का नंबर मालो, माता जी का नंबर, माता जी के नंबर reply मत करना जब भी घूमने जाओ WhatsApp नमबर की बात करो, बेशते रहो, बेशते रहो घूमने जाओ walk कर रहे हो coaching जा रहे हो, travel कर रहे हो उन voice notes को सुनो और उनमें होनी थे summary summary content आपने जो सीखा उसको voice में convert करो 10-15 page summary notes दो मिनट में voice note में convert हो जाते है एक chapter को आप 4-5 मिनट की voice में convert कर सकते हो सुनो लोग बाग सोजें गाने से उन्राइग घदा है, कुछ नहीं होगा इसका और तुम select होगए यह success है किताब खोल के घदे पढ़ते हैं स्मार्ट लोग स्मार्ट तरीके से पढ़ते हैं यह तरीका है stop watch, defocus आखे मत देना दोस्त वरना blue eyes hypnotize करे ना करे mobile phone का artificial intelligence तुमें hypnotize कर देगा आपने सुनाओ गराओ का ना blue eyes hypnotize करती मैंनो वो करे ना करे, mobile phone इतना तेज है तो तुमें फसाय रखेगा बेटा यह देख लिया, यह देखना इससे अच्छा है यह देखना, यह देख यह देख, यह देख and you are lost you are lost gaming और सट्टा की बात करते है मैं आज कल देख रहा हूँ रोईत सर्मा, केल, राहूल यह सब लोग कह रहे हैं कि ड्रीम 11 पे टीम बनाओ हम भी बना रहे हैं हमसे ग्राउंड में नहीं खेला जा रहा हूँ, हम ड्रीम 11 पे टीम बना रहे हैं gaming, अरे उसको मार, उसको मार, में एक दिन थड़ी पे गया वहाँ दो लोग लटेर, उसको मार, उसको मार मैंने का, क्या होग, कॉन लट रहा है अरे भाया, वो गोली मार रहे हैं मैंने का, गोली? राइफल, राइफल चला रहे है भारत में सबसे बड़ी सेना तयार है बेवकूफों की पब जी छोड़ दिया रोटी सबजी सुबह से शाम तक खेल रहे हैं पब जी रोटी सबजी की परवा नहीं है, पब जी कब जी, कब पड़ोगी जी नहीं पब जी भाड़ में जाये रोटी सबजी, पब जी और लाख में तक कई ऐसे सुसाइडिल केसा है यार उसमें वो वीपन अपग्रेड करने के चकर में इससे लोन ले लिया, उससे लोन ले लिया, माताजी का अकाउंट से पैसा उड़ा दिया, पिताजी का अकाउंट से पैसा उड़ा दिया, यह हो गया, वो हो गया, बाद में टाबर निकल लिया, हम बर गया, फ्रस्टेट हो गया अब यहां देख रहा था, एक साइट है एडिक्षेन है एक प्टड़ा पैसा हार के तहाँसोचते by निकलेंगे और आप निकलते होसे बीटके पैसा बीच जाता है खुद बीच जाते हो फोकस जाता यह फोकस मॹण ने कड़ जाते हो, यह दोस्त यहा आखे मत दो उसे आखे मत दो आखे मत दो दो मत आखे मत दो फिर तुम्हारी नजर को कोई जुखा नहीं पाएका इस दुनिया में मुबैल को आखे दे दिना तुमने हर जगे नजर जुखा के चलना पड़ेगा दोस्त कि तुम कुछ कर नहीं पाओगे काम दोना उसे आखे में दो कुछ काम की बात सुनो देखो नहीं दोस्त पुरना तुम लपेटे में आ जाओगे समझो इस बात को और डोपामीन जो है न जो मोटिवेशन का, मुवमेंट का, फोकस का केमिकल है ये नो डाउट इसको रिलीज करने के कई रास्ते होते हैं जिसे डोपामीन किस-किस से रिलीज होता है सेक्स से स्मोकिंग से सोचल मीडिया से कोई साभी निशा करने से अच्छा खाना खाने से गुड फूड सबसे डोपामीन रिलीज होता है यह सारे बेकार तरीके हैं, कुछ अच्छे तरीके भी हैं, जिससे dopamine release होता है, exercise से, कुछ काम करने से, कुछ काम complete करने से, हाँ, गंदे तरुकों में masturbation भी है, sexual energy transformation की बात की थी मैं इससे पहले बाले वीडियो में, अगले वीडियो में सन्यास की बात करूँगा, and that gonna be the revolutionary video of YouTube, ever dopamine release, masturbation, sex, smoking, social media, photo डालने से, like मिल रहा है, dopamine निकल रहा है, oh my god, 6500 like, dopamine, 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 addiction, good food, addiction, यह बेकार तरीके, अच्छे तरीके क्या हैं, क्या आप 12 गंटे पड़े, और फिर आपने stop watch में देखा, 12 गंटे, dopamine, dopamine, dopamine और dopamine, नदिया बह रही है तुम्हारी body में, नदिया, तुम्हारा selection हो गया, तुमने कुछ अच्छीव कर लिया, dopamine, dopamine, तुमने exercise करी, लंबी समय तक करते रे, करते रे, dopamine, तुमने sacrifice कर दिया, कुछ छोड़ दिया, dopamine, dopamine, तुम पार्टी में नहीं गये, थोड़ी दे regret होगा, फिर dopamine रिलीज होगा, यह बढ़िया हुआ, उस भीड़ी में नहीं गया, dopamine, कर उसके उपर में पहले बात कर चुका हूँ, आगे और बात करूँगा, लेकिन समझ लो दोस्त, सब देना, सब देना मेरे दोस्त, आखे मत देना, तुम जीत जाओगे, अनार कली मत बनना, इस कुली से सीखना, के शरी नाथ से, and I salute him, I salute him, he's a legend, he's a legend, become a legend, आज के लिए इतना ही है, आपने इस वीडियो से जो कुछ सीखा है, मैंने पूरा प्रियास किया है, और कुछ और होता है, ताप मुझे बताएगा, पता है, एक दूसरा पक्ष भी है, जिसकी बात मैंने नहीं करी, मैंने सुजा क्या बात एक दूसरा पक्ष है, एक second view है, जो पता है, क्या कहता है, वो ही कहता है, कि सर एक बात कहें, मैंने का बताओ, सर ये सारे लोग फरजी हैं, मैंने का क्यों, पर सर ये वही लोग हैं, जो दस के नोट पे लिखते थे, सौनम गुपता बेवववा है, ये तफरी मारने वाले हैं, ये पहले चाय की थड़ी पर बैठते थे, मुवी देखने जाते थे, रोते फिरते थे, यहां से वाँ गल्स इस्कूल के बार चकर कारते थे, अब इनको नया रास्ता मिल गा है, मुबाइल फोन, ये भी एक view है, मुझे नहीं पता, कि कितना सच है, सोचिएगा, और अ आज रात बैठके अनलाइज करिएगा, कि क्या आप वही इंसान है, जो सक्सेस्फुल हो सकता है, क्या आप वो इंसान हो, जिसको आप, जिस एक्जाम आप जो भी एक्जाम आप दे रहे हो, उसके लिए आप अपने आपको सेलेक्ट कर लेते, चीशे में पूछना, अपने सबसे असली दोस्त से, क्योंकि आपका दुष्वन और आपका दोस्त, आपसे बड़ा कोई और नहीं है, उसे पूछना, कि जो तु है, अगर मैं, बोर्ड का चेर्मेन हूँ, मैं UPSC बोर्ड का इंटर्व्यू का चेर्मेन हूँ, और मैं इंटर्व्यू ले रहा हूँ, क् क्या तो ऐसा है गुटनाइट आवरिवन